Good morning, good afternoon, good evening. I am Vivek Ranjan Agnihotri and you are most welcome on VRA TV. आपने कभी सोचा है कि सुबह उठ के जो आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, वो जो न्यूज़ है उसे लिखने वाले तो आप ही के देश के हैं जर्नलिस्ट्स, पर क्या ये पॉसिबल है कि उनकी सैलरी आपके देश के दुश्मनों के द्वारा दी जाती हो? क्या आप सोच सकते हैं कि आपके बच्चे जो स्कूल में पढ़ने जा रहे हैं, वहाँ जो टीचर्स और प्रोफेसर्स हैं, वो जो पढ़ा रहे हैं वो आपके देश के दुश्मनों के एम्प्लॉइज हों? क्या आप सोच सकते हैं कि जो फिल्में आप देखते हैं, जो टेलीविजन प्रोग्राम्स आप देखते हैं, ये बनाने वाले तो आप ही के देश के लोग हैं, लेकिन इसकी फाइनेंसिंग और क्या बनेगा क्या नहीं बनेगा ये आपके देश के दुश्मन डिक्टेट करते हो। मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ किस तरह से चाइना पूरे वर्ल्ड में एक culture war लड़ रहा है और एक के बाद एक कंट्रीज के कल्चर को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रहा है और सबसे ज्यादा भारत के कल्चर को। तो आइए मैं आपको ये कहानी बताता हूँ। Hollywood के एक बहुत एटीज नाइंटीज के बहुत बड़े रोमांटिक स्टार थे, जैसे भारत में शाहरुख खान है उससे भी बहुत बड़े, जिनका नाम है Richard Gere. Richard Gere ने Pretty Woman, An Officer and a Gentleman, Runaway Bride जैसी सुपर डुपर हिट फिल्मों में काम किया है और ऐसा कहा जाता है जैसे राजेश खन्ना को देख के औरतें बेहोश हो जाती थीं, Richard Gere के ऊपर भी दुनिया की कई सारी औरतें जो थीं उनकी दीवानी थीं और उन्हें देख के बेहोश हो जाती थी। Such was his popularity. Then he committed a crime. उनसे एक गुनाह हो गया। 1993 के ऑस्कर अवार्ड्स में Richard Gere ने चाइना में जो ह्यूमन राइट्स हैं उसके अगेंस्ट और तिब्बत की फ्रीडम की बात कर दी।
I had a thought about something actually before I came in. I want to share it with you. It's going to be short, but I, I was really struck by this idea that there were 1 billion people watching this thing. It's astonishing. 1 billion people watching. And I was curious about what countries this was actually going to. And, and it is, in fact, being seen in China right now. And the first thought that came to me was, I wonder if Deng Xiaoping is actually watching this right now with his children and his grandchildren, and with the knowledge that, that, that what a horrendous, horrendous, uh, human rights situation there is in China, not only towards their own people, but to Tibet as well. And I was wondering if this kind of If something miraculous and really kind of movie-like could happen here, where we could all kind of send love and, and truth and kind of sanity to Deng Xiaoping right now in Beijing, that he will take his troops and take the Chinese away from Tibet and allow these people to live as free, independent people again. So, thought, we send this thought, send this thought out.
बस फिर क्या था, सबसे पहले एकेडमी अवार्ड्स ने उनको बैन कर दिया, उसके बाद उनको फिल्में मिलनी बंद हो गई और धीरे-धीरे Richard Gere का करियर Hollywood ने ही खत्म कर दिया। पर क्यों? क्योंकि Hollywood को जो कंट्रोल करते हैं वो हैं चाइनीज। Richard Gere ने he said there are definitely movies that I can't be in because the Chinese will say not with him. I recently had an episode where someone said that they could not finance a film with me because it would upset the Chinese. और ये वर्ल्ड के सबसे बड़े सुपरस्टार बोल रहे हैं, जिन्होंने बिलियंस ऑफ डॉलर्स कमा के दिए Hollywood को। और ये पढ़ने के बाद मुझे अपना खुद का एग्जाम्पल समझ में आया। मैंने एक फिल्म बनाई थी जिसका नाम था Buddha in a traffic jam. उस फिल्म की थीम ये थी कि किस तरह से भारत में पिछले 50 साल से चाइना एक प्रॉक्सी वॉर लड़ रहा है नक्सलिज्म के नाम से, जिसको अब माओइज्म के नाम से माना जाता है। और ये पूरा का पूरा माओइस्ट आइडियोलॉजी से कंट्रोल्ड है और इसका मकसद है भा-, भारत को हर समय एनार्की, अ, में रखना और धीरे-धीरे आर्म्ड रेवोल्यूशन से भारत से डेमोक्रेसी को हटाना। और इसलिए ये लोग भारत में भारत के स्टूडेंट्स को एम्प्लॉय करके यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स, एनजीओज, मीडिया, इंटेलेक्चुअल्स का एक नेक्सस बना के भारत के स्टूडेंट्स को यूज करके भारत के ही खिलाफ एक वॉर लड़ रहे हैं। और फिल्म की थीम थी कि एक यंग लड़का है जो कि बी स्कूल का है और वो कहता है, इसका पर्दाफाश करता है और कहता है कि ब-, नए भारत के निर्माण के लिए बीच में से मिडिल, इन मिडिल मैन को निकालना आवश्यक है। जब वो फिल्म मैंने बनाई तो पूरा का पूरा बॉलीवुड मेरे अगेंस्ट खड़ा हो गया, डिस्ट्रीब्यूटर्स, प्रोड्यूसर्स, स्टूडियोज। मुझे ऐसा लगा कि शायद ये किसी कारण होगा, कुछ प्रोफेशनल कारण होगा। लेकिन जब ये फिल्म मैंने भारत के टॉप यूनिवर्सिटीज़ में दिखाने की कोशिश की, जैसे जेएनयू और जादवपुर यूनिवर्सिटी, जो दोनों की दोनों पूरी तरह से माओइस्ट यूनिवर्सिटीज़ हैं, ये 100% यहाँ के प्रोफेसर्स माओइज्म पे बिलीव करते हैं, यहाँ के स्टूडेंट्स करते हैं। तो इन स्टूडेंट्स ने मेरे ऊपर अटैक किया, असॉल्ट किया, मेरा कंधा तोड़ा, मेरी गाड़ी तोड़ी, रॉड्स लेके आए, मेरी फिल्म की स्क्रीन फाड़ दी।
क्यों? वो तो भारत के स्टूडेंट्स हैं। हम लोगों के आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस किसी और चीज़ पे हो सकते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज को लेके हो सकते हैं, लेकिन भारत में Mao who killed millions of people, वो हमारी यूनिवर्सिटीज में प्रोफेसर्स पढ़ा रहे हैं, स्टूडेंट्स उस पर बिलीव करते हैं, और एक व्यक्ति जो कि राष्ट्र के हित की बात करने की फिल्म बनाता है उसकी फिल्म को दिखाने नहीं देना चाहते हैं। मैं आपको एक तीसरा एग्जाम्पल बताता हूं। आपने एक बड़ी फेमस, अ, ग्रेविटी फिल्म देखी होगी। It's it's a one of the classics, it got many Oscar awards also. आपने देखा होगा ग्रेविटी फिल्म में सैंड्रा बुलक जब वो फंस जाती है and she has to survive, what does she find? She finds a Chinese space station. सोचिए क्यों? मैं और एक आपको एग्जाम्पल बताता हूं। एक फिल्म है जिसका नाम है डॉक्टर स्ट्रेंज। डॉक्टर स्ट्रेंज में ओरिजिनल फिल्म में, ओरिजिनल स्क्रिप्ट में जो बनने जा रही थी, शूट होने जा रही थी, उसमें एक main character was a Tibetan character, लेकिन लास्ट मिनट पे उस कैरेक्टर को चेंज किया गया and he became a Celtic character. और ऐसे तमाम एग्जाम्पल्स हैं। आप सबसे आसान है गूगल पे जाइए और सिर्फ ये टाइप करिए Chinese influence on Hollywood movies, आपको लिस्ट मिल जाएगी films after films, some of your best most favourite films and some of the biggest blockbusters. उनकी थीम में कहीं ना कहीं चाइनीज आइडियोलॉजी, चाइनीज इन्फ्लुएंस कहीं ना कहीं आपको मिलेगा। No wonder Richard Gere's entire acting career was destroyed because he spoke against China. China तीन चीजों से डरता है, तियानमेन, तिब्बत एंड ताइवान। और जैसे कि ये तीनों चीजें एग्जिस्ट ही नहीं करती हैं, इस बात का प्रोपेगेंडा और काउंटर प्रोपेगेंडा के लिए China uses movies, literature, media and education system. आज चाइना ने Hollywood ही नहीं बल्कि बॉलीवुड को भी अपने कंट्रोल में किया। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स बताता हूं। फॉर एग्जाम्पल, एक चाइनीज कंपनी है डेलियन वांडा। डेलियन वांडा ने एक बिलियन डॉलर दे के they, they acquired Golden Globes, American Music Awards and New Year Rockin' Eve.
आप जरा एक रिसर्च करके देखिए कि भारत में जो फिल्म अवार्ड्स होते हैं और जो म्यूजिक अवार्ड्स होते हैं उनको स्पॉन्सर करने वाली कितनी चाइनीज कंपनीज हैं, तब आपको समझ में आएगा कि वहां पे भारत के अगेंस्ट जोक्स क्यों किए जाते हैं। Dalian Wanda also paid $3.8 billion, which is almost 30% of the revenue of Hollywood, to AMC Entertainment, जो कि थिएटर चेन चलाते हैं, मल्टीप्लेक्स चेन चलाते हैं। And that's how Dalian Wanda became the world's largest film exhibition chain. Dalian Wanda also paid $1.2 million to acquire Carmike Cinemas, and with this deal, they became the largest exhibitors in the world. Dalian Wanda also paid $3.5 billion for the Jurassic World Production Company. एक कंपनी है जिसका नाम है एन्यूई जिंके न्यू मटेरियल्स, जो कि एक कॉपर प्रोसेसिंग कंपनी है। सोचिए आप। And that bought 80% stake in Voltage parent Midnight Entertainment for $351 million. और ये Voltage is the production company जिसने हर्ट लॉकर जैसी ऑस्कर विनिंग फिल्म्स बनाई हैं। Dalian Wanda Group paid 650 million last year for the company that organizes the Ironman triathlon races. और सिर्फ यही नहीं, टीजीपी एंड फोसुन, ये Chinese companies, they acquired Cirque du Soleil, जो कि लास वेगस का सबसे बड़ा शो है, सर्कस जिसको बोलते हैं, अब मैंने देखा है, अमेजिंग शो फॉर 1.5 बिलियन डॉलर्स। एक तरह से देखा जाए तो Hollywood की जो पूरी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है, जो पूरे वर्ल्ड में एक तरह का सॉफ्ट पावर है, वो आज पूरी तरह से चाइनीज कंट्रोल में है। आप शायद खुश हो रहे हो, चलिए हम तो बच गए, पर ऐसा नहीं है। मैं आपको बताता हूं, इरोस इंटरनेशनल जो कि एक भारतीय कंपनी है, और आपने देखा होगा बड़ी बड़ी फिल्में उन्हें बना, उन्होंने बनाई हैं भारत की, some of the biggest of the films they have made. They entered into an agreement with Chinese companies Huaxia Film Distribution Company and Peacock Mountain Culture and Media to co-produce bilingual films. और उनके सीईओ ने on record he has said, we are working to promote bilingual films and our team of writers has already met its Chinese counterpart and creating scripts in line with the ethos of China. इसका क्या मतलब है आप खुद लगाइए। चाइना का इथॉस मतलब चाइना के कल्चर को जो सूट करता हो उसके हिसाब से फिल्म की स्क्रिप्ट्स लिखी जाएंगी, ये एक भारतीय कंपनी ने कहा। टैंग मीडिया पार्टनर्स, जिसके ऑफिसेज शंघाई और लॉस एंजलिस में भी हैं, They acquired the control of Stuart Ford's Film Finance from Indian conglomerate Reliance. Anil Ambani की जो रिलायंस कंपनी है, जो फिल्म प्रोडक्शन में है, उनसे जून टू 2016 को, और उसके बाद इन लोगों ने लगभग 30 फिल्में बनाई हैं जिसमें मेल गिब्सन की हैक्सॉ रिज भी है। और ये होता कैसे है? चाइना में is a it's emerging very big market, और शायद एक आध साल के अंदर जो Hollywood का मार्केट है 11 बिलियन का, उसको ये क्रॉस कर जाएगा। It's already almost at 10.8 billion dollars. और ये कोटा सिस्टम से फिल्म रिलीज करते हैं। मेरे ख्याल से 34 फिल्म्स की परमिशन थी जो बढ़ के अब 39 हो गई है, और भारत को दो फिल्मों की परमिशन थी जो बढ़ के अब पाँच हो गई है। लेकिन इसके लिए शर्त यह है कि जो फिल्में हैं वो चाइना की जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसकी सेंसरशिप अप्रूव करेगी, और उसकी पहली कंडीशन है कि China to show China in positive light, और वो एक तरह से चाइना को सूट करना चाहिए। अगर आपका विलन जो है, आपका विलन चाइनीज है तो आप ऐसा नहीं कर सकते। अगर किसी भी तरह से वो चाइना का ज़रा सा भी बुराई करता है या कम्युनिज्म की या माओइज्म की, तो आप नहीं कर सकते। दूसरी तरफ फॉरेन में जाके इनने सारी की सारी कंपनीज को एक्वायर कर लिया है, और it's very easy for them to always make movies and software जो कि वहाँ के लोकल कल्चर पे डाउट क्रिएट करता हो। क्या यही कारण है कि आज भारत, जिसमें most of the production, film production and web series production is done by Hollywood production companies like Fox and Viacom, Universal and Disney, जो कि चाइनीज कंपनी की फाइनेंस से चलती हैं, क्या यही कारण है कि ये लोग लगातार इस तरह की फिल्में और वेब सीरीज बनाते हैं जिसको लेके आम भारतीय का ये मानना है कि हमारे कल्चर को एक बहुत ही ह्यूमिलिएटिंग तरीके से दिखाते हैं और दूसरा हमारे ही कल्चर के ऊपर डाउट क्रिएट करते हैं। और जो मिलेनियल्स हैं, जो नई जनरेशन है, धीरे धीरे इन फिल्मों और वेब सीरीज के कारण भारतीय कल्चर्स को डाउट करते करते उससे दूर होती जा रही है। तो ये एकदम सही बात है। दोस्तों, मैं आपके सामने एक ऐसा सवाल खड़ा करना चाहता हूं, मैं चाहता हूं जिसके बारे में आप स्वयं सोचें। ऐसा नहीं है कि भारत की जो फिल्म इंडस्ट्री है, इसके स्टार्स और डायरेक्टर्स, फिल्म मेकर्स जो हैं, वो कभी पॉलिटिक्स से जुड़े नहीं रहे। सुनील दत्त, देवानंद, किशोर कुमार, धर्मेंद्र, अमिताभ बच्चन, राज बब्बर, हेमा मालिनी, हमारी पूरी एक लिस्ट है, राज कपूर, ये सब लोग देश में कभी ना कभी पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व रहे, लेकिन इनमें से किसी ने कभी भी देश के खिलाफ और देश के दुश्मनों के साथ काम नहीं किया। पर आपने देखा होगा पिछले कुछ सालों से जब भी मॉइस्ट लोग, चाहे वो जेएनयू हो चाहे इंडिया गेट हो, जब मॉइस्ट लोग कोई कैंपेन चलाते हैं भारत के खिलाफ, और ये मॉइस्ट लोग जो हैं चाहे स्टूडेंट्स हों चाहे लीडर्स हों, ये पूरी तरह से चाइनीज फंडेड पार्टीज हैं, तो बॉलीवुड के कई सारे स्टार्स और फिल्म मेकर्स उनके साथ खड़े हुए पाए जाते हैं। कई लोग तो उनके लिए छोटी-छोटी डॉक्यूमेंट्रीज और फिल्म्स भी बनाते हैं और उनके बिहाफ पे आर्टिकल्स भी लिखते हैं। आपने नोटिस किया होगा बीच में जब मॉइस्ट लोग एक भारत के खिलाफ और भारत के टुकड़े होने की कैंपेन चला रहे थे, तो कई सारे बॉलीवुड के, बंगाल फिल्म इंडस्ट्री के और कई जगह के लोगों ने तो एक लेटर तक साइन कर दिया था उन लोगों के सपोर्ट में। क्या ये पढ़े लिखे लोग नहीं हैं? क्या ये अनजान लोग हैं? क्या जो मैं जानता हूं ये नहीं जानते हैं? इसके बारे में सोचिए, क्या कहीं ऐसा तो नहीं चाइना Hollywood की तरह से बॉलीवुड में प्रवेश कर गया हो और उसके सामने जब विवेक अग्निहोत्री तरह का कोई Richard Gere जैसा आदमी खड़े होकर आपत्ति उठाता है तो उसका बहिष्कार किया जाता है। दूसरी बात, आपने देखा होगा बीच में एक बहुत बड़ी फिल्म स्टार जाके जेएनयू में जब एंटी सीए कैंपेन चल रही थी जिसमें चाइना का पूरी तरह से इंटरेस्ट था जेएनयू में, तो वहां जाके खड़ी हो गई थी। क्या कारण है? एक और रिसर्च करिए और आपको पता चलेगा कि भारत के जो टॉप स्टार्स हैं वो लोग किसी ना किसी चाइनीज कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर्स हैं। कहीं ऐसा तो नहीं इसी कारण वो मजबूर हैं चाइना के पक्ष में और भारत के विरोध में एक intellectual ideological celebrity support create करने के लिए। इस पे भारत सरकार को इन्वेस्टिगेट करना चाहिए और ये मांग करना आपका कर्तव्य है, क्योंकि एक वेल एस्टैब्लिश्ड थ्योरी ये है, स्ट्रेटजी ये है, अगर आप एक राष्ट्र के कल्चर को तोड़ दें, उसमें दरारें डाल दें, तो धीरे-धीरे आप उस पे पॉलिटिकल आधिपत्य जमा सकते हैं। और ये मूवीज को यूज करके, मीडिया को यूज करके, नई टेक्नोलॉजी को यूज करके और सबसे खतरनाक बात है एजुकेशन सिस्टम को यूज करके चाइना आज ये भारत में कर रहा है, जिसके बारे में मैं अब आपको डिटेल में बताऊंगा। सन 2003 में चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी ने एक स्ट्रेटजी बनाई थी जिसको मीडिया वॉरफेयर का नाम दिया था। आखिर ये मीडिया वॉरफेयर चाइना क्यों लड़ रहा है? पहले मैं आपको ये समझना आवश्यक है। जो ये मॉडर्न ज़माने में, डिजिटल एज में जितनी भी टेक्नोलॉजी है, इस टेक्नोलॉजी का एक ही पर्पस है, आप से डेटा लेना और आपको डेटा देना। और इस तरह से ये जितनी भी टेक्नोलॉजी हैं, चाहे वो डिजिटल फ़ोन्स हों, चाहे एप्लीकेशंस हों, चाहे बैंकिंग हो, चाहे पेटीएम्स हो, कुछ भी हो, अंततः ये यही काम करती हैं। और इस टेक्नोलॉजी को जो कंट्रोल करेगा, और साथ में ही फोर जी की, फाइव जी की technology, satellite technology, mobile communication, इसको जो भी कंट्रोल करेगा वो मीडिया वॉरफेयर बड़ी आसानी से लड़ सकता है। आप ये देखिए कि भारत की जो आज टॉप IT tech companies हैं, इनमें hundred percent F D I China का है। For example Xiaomi, Oppo, Vivo and Huawei, ये पूरी तरह से चाइनीज कंट्रोल कंपनीज हैं। उसके अलावा जो वन बिलियन के ऊपर की स्टार्टअप्स होती हैं, unicorns, most of them have Chinese investments. Big Basket, Zomato, Delhivery, Byju's, Flipkart, Make My Trip, even Paytm, Policy Bazaar and Swiggy. और आप देखिए जो लार्जेस्ट ऑनलाइन पेमेंट ट्रांजैक्शन की जो कंपनी है पेटीएम एंड पेटीएम मॉल, इनमें भी अलीबाबा ग्रुप का 550 मिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट है। तो ये जो कंपनीज हैं जिसके थ्रू ये मीडिया वॉरफेयर लड़ता है चाइना, इनके फेवर में पॉलिसी हो, इनके अगेंस्ट लोग बोले नहीं, और चुपचाप ये कंपनी जो है डेटा स्टील करने का काम करती रहे और चाइना के फेवर का डेटा हमारी कंट्री में इंट्रोड्यूस करती रहें, इसके लिए इनको बड़े पैमाने पे ये लड़ाई लड़नी पड़ती है। और आज अमेरिका के बाद अगर कोई कंट्री सबसे ज़्यादा बड़ी इसकी विक्टिम है तो वो है भारत। आपको क्या लगता है जो टिकटॉक है ये क्या सिर्फ एक ऐप है वीडियो बनाने की? अगर आपको ऐसा लगता है तो मैं आपसे अनुरोध करूँगा आप तुरंत फाइव जी वॉर किसको बोलते हैं उसके बारे में पढ़िए। अगर आपको लगता है ये पबजी वगैरह जो गेम्स हैं ये सिर्फ एक गेम है, तो आप बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। एक्चुअली ये एक तरह की मिसाइल्स हैं जो आपके देश, आपकी सभ्यता और आपके सिविलाइजेशन के अगेंस्ट लड़ी जा रही हैं। दोस्तों, चाइना ने अभी कुछ वक्त पहले जो हांगकांग में प्रोटेस्ट चल रही हैं उसमें एक व्यक्ति की फोटो डाल के चाइना की जो सेंट्रलाइज जो कंपनीज हैं मीडिया की, उन्होंने उसको बताया कि किस तरह से एक फॉरेन कमांडर जो है उनको लीड कर रहा है, जबकि ये पूरी तरह से बोगस और झूठ रिपोर्ट थी। एक्चुअली वो जो फोटो उन्होंने डाली थी वो फोटो थी न्यूयॉर्क टाइम्स के एक जर्नलिस्ट जिनका नाम है केविन रोश।
इसी तरह से चाइना का जो नेशनल ब्रॉडकास्टर है सीसीटीवी और चाइना डेली, इन्होंने एक हांगकांग की प्रोटेस्ट को तोड़ने के लिए एक पोएम चलाई काफ़ी दिनों तक, आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। बाद में पता चला कि ये जो पोएम थी Hong Kongers are you going to remain silent, ये एक नाजी पोएम थी जिसको कि झूठ मूठ चेंज करके ऑल्टर करके अपने नाम से चलाया गया। तो चाइना की आज जो पूरी पॉलिसी है वो है लाइज लाइज एंड लाइज। और ये बड़े अफसोस की बात है कि आज आपको सच जानने के लिए पैसे देने पड़ते हैं, पर झूठ जो है वो फ्रीली अवेलेबल है। भारत में आज व्हाट्सएप के थ्रू जो फेक न्यूज़ चलती है, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम ऐसी सोशल मीडिया में जो फेक न्यूज़ चलती हैं, एक्चुअली एक रिसर्च के अनुसार लगभग 60 से 70 परसेंट ये फेक न्यूज़ जो हैं ये चाइना के एजेंट्स जो कि भारत में ही हैं और भी कई कंट्रीज में हैं, वो लोग बनाते हैं। मैं आपको अपना खुद का एग्जाम्पल बताना चाहता हूँ। कुछ वक्त पहले जब गलवान वैली से हमारा प्रॉब्लम शुरू हुआ, जब हमारे 20 लोगों को मार डाला सोल्जर्स को, तब अचानक मैंने देखा कि मेरे जो ट्विटर और सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, खास तौर पे ट्विटर, सडनली मुझे चाइना के जो प्रोपेगेंडा मिनिस्टर हैं वो फॉलो करने लगे। मुझे चाइना की वेरीफाइड ब्लू टिक वाली गवर्नमेंट एजेंसीज फॉलो करने लगी, और तो और मुझे चाइना के जर्नलिस्ट लोग फॉलो करने लगे। तब मुझे शक हुआ और मैंने इस पर रिसर्च किया और मैंने देखा कि आज जो भी व्यक्ति चाइना के बारे में अच्छा बोलता है या बुरा लिखता है सोशल मीडिया में, उसको ये एजेंसीज घेर लेती हैं और कई बार तो उनके अकाउंट्स हैक भी करती हैं। आज चाइना ने सारी दुनिया में, खास तौर में भारत में, फेक न्यूज़ चलाने का बीड़ा उठा रखा है। दूसरा इनका जो आर्म है जिससे ये लड़ाई लड़ रहे हैं, फिफ्थ जनरेशन वॉर, वो है एजुकेशन सिस्टम, जिसके बारे में मैं अब आपको बताऊंगा। चाइना का जो सबसे डेंजरस पार्ट है वो है penetration of education institutes. Australia ने एक इन्वेस्टिगेशन लॉन्च किया to check whether the agreements between universities and the institute have broken anti-foreign interference laws. इसका क्या मतलब है? अभी कुछ दिन पहले यूके में भी, यूएसए में भी यही हुआ। चाइना एक चेन ऑफ इंस्टीट्यूट चलाता है जिसका नाम है कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट्स। कन्फ्यूशियस वहां के एक बहुत बड़े दार्शनिक थे, उनके नाम से ये इंस्टीट्यूट चेन चलती है। और इसका सिस्टम ऐसे है कि अगर आपके देश में कोई यूनिवर्सिटी है, उसके साथ एक चाइनीज यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेट करती है और बैक, ये, और उसके बैकग्राउंड में कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट है, पर एक्चुअली इन रियलिटी इसको चलाती है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना।
और इसकी जो एक्सटेंडेड आर्म है उसका नाम है हानबान। और इसका एक ही मकसद है जो किसी तरह से चाइना का प्रोपेगेंडा एजुकेशन के थ्रू करना और फॉरेन कंट्रीज के जो स्टूडेंट्स हैं उनके दिमाग को to use it as arms and ammunition for a communist revolution. और ये जो कंट्रोवर्शियल एजेंसी है इसमें चाइना की education ministry, propaganda ministry, polit bureau, ये सब पूरी तरह से इन्वॉल्व है। अभी तीन चार दिन पहले भारत सरकार ने भी हमारे यहाँ चौवन, fifty four memorandum of understanding Confucius Institute के साथ स्टैब्लिश थी, जिनमें I I Ts, B H U, J N U, N I Ts, Vellore University, University of Mumbai, Lovely Professional University, O P Jindal Global University, School of Chinese Language Kolkata, Bharathiar University in Coimbatore, K R Mangalam University in Gurgaon, and so on and so forth. These are the top institutes of India. Government of India ने भी उसके ऊपर इंक्वायरी बैठाई है to check how they are infiltrating our education system to poison the minds of our own children. लेकिन अगर आपको ये लगता है कि ये सब अभी शुरू हुआ है कुछ साल पहले, तो आप बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। एक्चुअली ये सिलसिला चल रहा है सन 1960 से। भारत उन्नीस सौ बासठ में जो इंडो चाइना वॉर बहुत शर्मजनक तरीके से हारा था, उसके पीछे चाइना की एक बहुत गहरी खतरनाक स्ट्रेटजी थी। मेरी एक बुक है जो एंड अगस्त में आ रही है, इसका नाम है हु किल्ड शास्त्री। एक्चुअली इस किताब में मैंने पूरा रिसर्च किया है how China infiltrated India and how we lost the China war, और ये इमरजेंसी आने तक किस तरह से भारत को हराने का काम इन्होंने सॉफ्ट पावर जो कि एजुकेशन और मीडिया है इसके थ्रू यूज़ किया है। ये किताब अपने आप में एक बहुत बड़ा एक्सपोजर होगा, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि हम उन्नीस सौ बासठ का जो वॉर था वो हारे कैसे। एक नाम आपको बताऊंगा, शायद आपने सुना ना हो, जयपाल सिंह। ये ब्रिटिश लोगों के वक्त इंडियन आर्मी में था और एक इलीगल ऑर्गेनाइजेशन आर्मी के अंदर चलाता था। और भारत के आज़ाद हो जाने के बाद 1961 मई में इसने फिर से इस ऑर्गेनाइजेशन को एक्टिवेट किया, जो कि एक तरह से कम्युनिस्ट ऑर्गेनाइजेशन थी, और इस तरह से कम्युनिस्ट लोग जो हैं इंडियन आर्मी में इन्फिल्ट्रेट हो गए।
दोस्तों, उन्नीस सौ बासठ में जब हम चाइना से बुरी तरह से हार गए, तब ये पता चला हमारे कई सारे लीडर्स जो थे वो रेडियो सेट्स के थ्रू चाइना के साथ कम्युनिकेट कर रहे थे और उनका प्रोपेगेंडा, उनकी इंफॉर्मेशन भारत में फैला रहे थे और भारत को ही हराने का काम कर रहे थे। और ऐसे में 50 लीडर्स जो थे जेल में भी डाले गए। कईयों के घर से तो रेडियो सेट्स मिले, जिसको सीआईए की भी क्लासिफाइड रिपोर्ट ने कंफर्म किया है कि ऐसे दो लीडर्स थे जिनके पास से चार रेडियो सेट्स मिले। आपको बहुत आश्चर्य होगा जान के कि इनमें से जो दो नाम थे वो थे ज्योति बासु और हरजीत सिंह सुरजीत। और ज्योति बासु ने तो सबसे लंबे टेन्योर तक चीफ मिनिस्टर रहे वेस्ट बंगाल के। और वो वेस्ट बंगाल, वो कैलकाटा जो भारत का सबसे रईस शहर था, it was the richest city in India, Bombay भी नहीं। इसलिए तो ईस्ट इंडिया कंपनी वहीं थी रूल करने। आपने देखा धीरे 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 किस तरह से वेस्ट बंगाल भारत का सबसे गरीब प्रदेश बन गया। और सिर्फ यही नहीं, वहीं से नक्सल मूवमेंट चालू हुआ जो कि चाइनीज प्रॉक्सी वॉर था इंडिया में। सीआईए की एक क्लासिफाइड रिपोर्ट है, उसके कुछ ऐसे तो बहुत लंबी रिपोर्ट है, उसके लिए आप मेरी बुक पढ़िए, हू किल्ड शास्त्री, लेकिन मैं आपको कुछ सेलिएंट पॉइंट्स बताऊंगा। इस रिपोर्ट का नाम है how communists, sorry, how Indian communist committed acts of treason against the Indian state. इसके कई सारे सेक्शंस हैं, Sino Indian border dispute section 50 59, 59 61, 61 62। पर मैं आपको कुछ दो चार पॉइंट्स बताऊंगा जिसे सुन के आप चौंक जाएंगे किस तरह से हमारे ही लोग हमारे देश के खिलाफ काम करते हैं। H K Surjeet, Harkishan Singh Surjeet, influenced by Russia to set up an underground organization in India. CPI did proceed to recruit a secret organization within the Indian Army. China insisted that CPI must develop a standby apparatus capable of armed resistance, armed resistance जो मैं चिल्ला चिल्ला के हमेशा बोलता हूं, while intensifying penetration of Indian military forces. Four powerful radio sets had been installed in the office of the China Review in Kolkata to listen to broadcasts from Peking. तब Peking बोलते थे, अभी बीजिंग है उसका नाम। Chinese financial subsidies sanctioned to the CPI, which is Indian Communist Party, but particularly the left faction strongholds in West Bengal. A letter was found asking for collaboration in Indian underground organization work aimed at an eventual revolution because China has, because of the China's, uh, border dispute, so that China could provide arms and supplies to Indian counterparts, मतलब Indian communist people. और ये चाइनीज रिपोर्ट, ये सीआईए की रिपोर्ट में भी लिखा है that Jaipal Singh, head of the illegal organization within the Indian Army, formed the communist illegal division to gain the control of army. इसके बाद सीआईए की रिपोर्ट लिस्ट करती है Nehru's failures, how Nehru failed. It says China's short-term policy was not to alert Nehru on the wide gap between Chinese and Indian claims on the border, and hence they lied about Chinese maps. And Nehru's intelligence could never find it out. Chinese leaders recognized that India neither by temperament nor by capability was a military threat because Nehru was a pacifist. China's strategy was to use diplomatic channels to cut out the Indian press, public and parliament. It was a 5-year masterpiece of cheating. It played on Nehru's Asian anti-imperialist mental attitude, his proclivity to temporize and his sincerity to for peace with China. Had it, ये CIA की रिपोर्ट है, it says, had it not been Nehru but a more military-minded man who was Prime Minister in October 1959, a priority program to prepare India to eventually fight and win the war with China would have been possible. In February 1959, Ajoy Ghosh, in his report to the Central Executive Committee, that China-Russia insisted that the CPI must develop a standby apparatus capable of armed resistance while intensifying penetration of Indian military forces. From 6 to 8 August 1959, hard leftists urged a revival of CPI's illegal apparatus to be run from party secretariat. I can go on and on and on and on. ये लिस्ट इतनी लंबी है, अगर आप इसको सुनेंगे तो हिल जाएंगे। But last but not the least, China used its counterparts in India, मतलब ये सब लोग, and all the apparatus and secret organizations to build a narrative against the Jansangh, BJP, RS, BJP मैं बोल रहा हूं, पर Jansangh, RSS, while letting Congress off the hook, in fact, even working with them. और यही कारण है, आप देखिए आज RSS और BJP, Jansangh और any Hindu organization which actually is working for the in the interest of the country are constantly being criticized या उनके बारे में गलत प्रोपेगेंडा मेन स्ट्रीम मीडिया के द्वारा दिया जाता है। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरह से इंडियन मीडिया को चाइनीज अपने culture war के लिए लगातार यूज कर रहा है। दोस्तों, अफ्रीका में रुआंडा के जो प्रेसिडेंट हैं पॉल कैगमे, और ये अफ्रीका के सबसे रिस्पेक्टेड लीडर्स में से एक हैं, इन्होंने चंद दिन पहले 18 चाइनीज लोगों को देश से निकाला और उनका एक स्टेटमेंट है जो सोशल मीडिया में काफी वायरल हुआ था, and he said you can't eat from Africa and disrespect us.
अगर आप जाके थोड़ा रिसर्च करें तो आप देखेंगे लगभग दुनिया के हर देश में आज कुछ जर्नलिस्ट जो कि उन्हीं के देश के हैं या चाइना के हैं, उनको एक एक करके वहाँ की कंट्रीज पकड़ रही हैं या उन पे शक का जो रडार है वो लगा रखा है। जब वुहान से निकले कोरोना की बात इस दुनिया में चालू हुई तो चाइना ने उसको दबाने के लिए तरह-तरह के यत्न किए और इसमें मीडिया काफ़ी फ्रेंडली था। आप भारत में देखिए, लद्दाख रीजन में अभी जब गलवान वैली में चाइना और भारत के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट हुई तो आपने जगह-जगह पढ़ा होगा कि भारत के 20 जवानों को मार डाला गया। क्या कारण है कि भारत के जर्नलिस्ट जो कि बात-बात पे शर्लॉक होम्स बन जाते हैं, जो बात-बात में मर्डर मिस्ट्री सॉल्व करने लगते हैं, जो लोग बाल की खाल निकालने में एक्सपर्ट हैं, जो भारत के ही एक्शंस को क्वेश्चन करते रहते हैं, आज तक किसी भी भारत के एक भी मीडिया आर्म ने हमको ये नहीं बताया कि उसमें चाइना के कितने लोग मरे या कितने घायल हुए। क्या कारण है? दूसरी बात, गलवान वैली का जब ये चालू हुआ तो आपने देखा होगा किस तरह से टीवी न्यूज़ में, ऑपेड्स में जगह-जगह लोग चाइना के फेवर में बात कर रहे थे और भारत को ही क्रिटिसाइज कर रहे थे। भारत की आर्मी को, भारत की गवर्नमेंट के, वो भारत के लोगों को दिन रात मीडिया में क्वेश्चन किया गया और हमारी कैपेबिलिटी पे डाउट क्रिएट किया गया। क्या कारण है जब हमारे यहां अभी कुछ दिन पहले राफेल विमान आए तो मीडिया का एक बहुत बड़ा सेक्शन, जो लोग अपने को एमिनेंट जर्नलिस्ट बोलते हैं और हर समय, आ, लिटरेरी फेस्टिवल्स और इंटेलेक्चुअल फेस्टिवल्स में मीडिया को रिप्रेजेंट करते हैं, इनमें कुछ लोग तो एडिटर गिल्ड के भी मेंबर हैं, इन लोगों ने उसको राफेल का एडिटोरियली मजाक बनाया। क्या कारण है? कहीं ऐसा तो नहीं कि ये लोग किसी और के पेरोल पे हैं? ये रिपोर्ट देखिए, और ये रिपोर्ट मेरी नहीं है, ये रिपोर्ट एक रिस्पेक्टेड मीडिया कंपनी की है जिसको चलाते हैं एडिटर्स गिल्ड के प्रेसिडेंट। देखिए,
Imagine you're reading a newspaper sitting in Delhi, Manila, or Nairobi, and you see a report written by a journalist from India, from Kenya, or from the Philippines, from Beijing. What you wouldn't know is that these journalists from these three countries are staying in Beijing not for their organizations, but on a very little known of Chinese program. But China has, over the past three years, spent hundreds of thousands of dollars on more than a hundred foreign journalists. They're given a red carpet treatment in Beijing, even a salary by the Chinese government, an apartment in one of the most plush residences in Beijing, and what other foreign journalists in China are usually denied, access to Chinese government officials and ministries.
This is part of an unprecedented effort by China to do what President Xi Jinping calls telling China's story better to the world. This coincides with billions of dollars spent on revamping China's state broadcaster, which is now called China Global Television Network, which has two new offices in New York and in Africa as well. But for India, this raises questions. Journalists from Indian organizations are being hosted in Beijing for almost a year and writing for their news media without declaring that they're actually present as guests of the Chinese government. The Indian government is also closely watching this program, and it raises questions as to whether, with the offer of having journalists staying for free in China, if organizations are perhaps getting into conflicts of interest.
तो आपको आश्चर्य हुआ होगा ये देख के कि सौ से भी ज़्यादा भारतीय जर्नलिस्ट जो हैं, they are either bribed by Chinese, मतलब कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना, मतलब उनका पॉलिट ब्यूरो, मतलब उनकी मिलिट्री, मतलब भारत के दुश्मन, या तो उनके पेरोल पे हैं और दे आर ब्राइब्ड। इसके अलावा दूसरी चीज है which is luring them with taking them to casinos Macau में, और हनी ट्रैपिंग देम, और ड्रग्स एंड अल्कोहल। तीसरी चीज जो ये यूज करते हैं वो है कई लोगों के बच्चों का एजुकेशन। हर आदमी भारत में चाहता है हमारे बच्चों का एजुकेशन फॉरेन यूनिवर्सिटीज में हो, दे स्पॉन्सर it. और इसके ऊपर मैं चाहता हूँ भारत सरकार एक बहुत बहुत इंटेंस इन्वेस्टिगेशन करे और समझ में आएगा कि कितने सारे भारतीय पॉलिटिकल लीडर्स और भारतीय जर्नलिस्ट लोगों के बच्चे फॉरेन में जो पढ़ते हैं, they are being sponsored by Chinese Communist Party. अब मैं आपको एक मैप दिखाता हूँ, या इसको कहते हैं, इस मैप का नाम अगर रखा जाए बीजिंग्स ग्लोबल मेगाफोन। आप ये देखिए, इसमें हालाँकि शायद आप डिटेल में समझ नहीं पाएँगे, लेकिन अगर इसको आप देखें तो किस तरह से चाइना ने सारी दुनिया में अपना जो ये मीडिया का जो सॉफ्ट पावर की तरह से उसको यूज़ करके कल्चरल वॉर चला रखा है। एक एग्जाम्पल जैसे कि the public station Northern German Broadcasting, it aired current affairs program which was co-produced with Chinese, uh, broadcaster CGTN. China की जो जिनुआ न्यूज एजेंसी है, it signed news exchange agreements with media outlets in Italy, Nigeria, Egypt and Vietnam. Chinese TV dis- distribution firm Star Times, it can determine which stations African viewers are able to access, prioritizing Chinese state media. मतलब चाइना के बारे में ही प्रोपेगेंडा होना चाहिए।
Nepal State News Agency launched an investigation into three journalists who had circulated a news item about the Dalai Lama. Thailand हो, ऑस्ट्रेलिया हो, पेरू हो, कनाडा हो, United States, for example, the states run China Daily newspaper spent more than $11 million in the United States in 2019, including an ad interest in mainstream media. ऐसी लिस्ट ही लिस्ट है, ऐसी कोई कंट्री आज वर्ल्ड में नहीं होगी जहां पे चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी वहां के मीडिया को इन्फ्लुएंस करने का काम नहीं कर रही है। और आज सबसे ज़्यादा भारत में ये अपने आ, आ, मीडिया को इस्तेमाल कर रही है और भारत के ऊपर ही सबसे बड़ा खतरा है। वरना आप ही खुद सोचिए, क्या कारण है कि पूरे विश्व में कहीं पे भी माओ का नामो निशान नहीं है, पर भारत में ऑफिशियली माओइस्ट लोग नेशनल मीडिया में आते हैं, ऑपेड्स लिखते हैं, यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाते हैं, और तो और जो सबसे खतरनाक बात है, हमारी पॉलिसी मेकिंग में भी इन्वॉल्व है और ये ओपनली अपने को माओवादी बोलते हैं। ओपनली आज जो नक्सल लोग हैं, जो अर्बन नक्सल जो जेल में हैं, जो चाइनीज मनी से फंडेड हैं, पूरी तरह से सबूत के साथ, जो भारत में उपद्रव, एनार्की और प्रोटेस्ट और दंगे करवाते हैं, उन लोगों को खुलेआम भारत के eminent journalists, social worker, intellectual या एक्टिविस्ट कह के बुलाते हैं और इससे कोई आपत्ति नहीं करता। इसका कारण यह है कि भारत के जो लोग हैं वो भोले लोग हैं और उनको ये बात कोई बताता ही नहीं है कि आज भारत के अंदर के ही लोगों को भारत के दुश्मन लोग पैसे, लड़कियां, कसिनोज, ड्रग्स, बच्चों के एजुकेशन और तमाम इस तरह की चीज़ों से ल्योर करके भारत के खिलाफ एक तरह से देखा जाए तो आर्म्स एंड एम्यूनिशन की तरह यूज कर रहे हैं। और शायद यही कारण है पिछले सत्तर साल में इतने टैलेंटेड यूथ होने के बावजूद भारत कहीं ना कहीं डेवलपमेंट और ग्रोथ के रास्ते में लड़खड़ाता रहता है, क्योंकि इनका ऑब्जेक्टिव यही है, अगर हम लड़खड़ाते रहेंगे तो कभी इनके आगे निकल नहीं पाएंगे। इस पे गौर से सोचिए, ये एक बहुत चिंता का विषय है। आज भारत को ये culture war एक नहीं बल्कि दस दिशाओं से लड़ना पड़ रहा है। पर मैंने आपको चाइनीज़ वॉर के बारे में इसलिए बताया क्योंकि हमारा फोकस हमेशा इस्लामिक टेरर वॉर की तरफ रहता है और ऐसे में हम उभरते हुए भारत के सबसे बड़े दुश्मन को इग्नोर कर देते हैं। सो thank you दोस्तों मेरे साथ जुड़ने के लिए। आपने लगातार मुझे बहुत सपोर्ट और प्यार दिया है, जिससे मेरा भी हौसला बढ़ा है। मैं आपसे फिर से अपील करता हूं कि आप चाहें तो हमारे वॉलंटियर रिसर्चर बन सकते हैं, आप रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन हैं तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं।
अगर आप चाहें तो हमें पैसा डोनेट कर सकते हैं। और मैं आज खास तौर पे धन्यवाद करना चाहता हूँ, ये पूरी की पूरी जो रिपोर्ट है मेरे कहने पे, ये बनाई दृष्टिकोण डॉट कॉम ने। और इसी तरह से आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं और राष्ट्र सेवा में, समाज सेवा में हमारा हाथ बटा सकते हैं। कृपया हमें डोनेशन देते रहिए। मैं आपको एक गुड न्यूज़ भी देना चाहता हूँ कि अभी तक तो मैं सिर्फ सैटरडे को ये एपिसोड करता था, पर अब धीरे-धीरे मैं वीक डेज़ में भी आपको ट्रेंडिंग इश्यूज़ पे, जो सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग इश्यूज़ हैं, उसमें ऑब्जेक्टिव, फैक्चुअल और एक निडरता, फियरलेस से भरी हुई BrutallyHonest रिपोर्ट लेके आने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। Good morning, good evening, good night and जय हिंद।